We have Indian system of bookkeeping, means भारतिय बही खाता प्रणाली भारतिय बही खाता प्रणाली दोरा लेखा प्रणाली की सिद्धानतों पर यह अदारित है दोरा लेखा प्रणाली की तरह से ही यह easy है, flexible है इस प्रणाली में हिसाब किताब रखने के लिए हिंदी, महाजिनी, गुजराती, मुडिया आधी कोई भी language का प्रियोगा आप कर सकते हैं भारत में अंग्रेजी दोरा लेखा प्रणाली के अधिक लोग प्रियोगा होने के कारण आप ही जो businessman है, वो अपना जितना भी जो भी खज़गा होता है, भारतिय बहिकाता प्रणाली के अधार पर रखते हैं इस प्रणाली में हिसाब किताब रखने के लिए registers यूज में नहीं आते इसे लाल कपड़े के जिल्द चड़ी हुई मोटी बहिया प्रियोग में आई जाती हैं, जिनके एक सिरे पर दोरी बंदी रहती है, इनके प्रष्ट पर लाइने नहीं होती, बल्कि इनके प्रष्ट आठ बार मुड़े होते हैं, जिने सल केते हैं आप आती है हमारी विशेष टाइंग, इस चैरेक्टर स्टेक्स ऑफ इंडिन सिस्टम ऑफ बुक कीपिंग, इसमें हैं भारतिय भाष्ट का प्रियोग, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको पहले भी बढाया, यह हमारी भारतिय भाष्ट में लिकी चाती है, तो इन भाहियों मे सदैफ किसी भारतिय भाष्ट का ही प्रियोग होता है, अधिकांश मुरिया भाष्ट का प्रियोग किया जाता है, नेक्स्ट भाहियों का प्रियोग, इस प्रणाली में रजिस्टरों के स्थान पर लंबी-लंबी भाहियों का प्रियोग किया जाता है, इनके बंदने चिकने मोटे कागच के तता बिल रूलर के होते हैं उपर लाकवर चड़ा होता है तता सिरे पर बनने वाली डोरी बंदी रहती है सलों का प्रियोग जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है इसमें लाइन्स की यूज नहीं होता इसमें पेजिस को आठ खानों में मोड़ जीते हैं और जिससे की सल बन जाती है एक लाइन चैसा है एक कायमेंट क्रियेट हो जाता है उस पेज पे जिनिस सल कहता है इसमें दिनांख लिखने का ढंग इस पद्दितिके तारिक सबसे उपर लिखी जाती है इसके लिए अंग्रेजी पद्दिती के नुझसा, कोई खाना अलग से नहीं होता योग लिखने का ढंग दोनों पकशों के योग एक ही पंक्ती में नहीं लिखे जाते बलकि दोनों और की अंतिम प्रविष्टी के ठीक नीचे लिखे जाते हैं आप हमारे पास एक क्वेश्चन होता है कि इसकी नीड क्या है जब हमारे पास और भी अंदुरूरा लेका पनाली की और भी बुक्स हैं पनाने के लिए हम लेजर में तियार कर सकते हैं हम जोनल एंट्रीस कर सकते हैं तो फिर इंडियन सिस्टम क्यों तो इसके पॉलारिटी के कुछ रीजन है तो रीजन फो पॉलारिटी ओफ इंडियन सिस्टम ऑफ बुक कीपिंग इसमें सबसे जादा जो इंपॉर्टन्ट है वो है कि यह इजी है ईया परणाली इतनी सहल है कि समाने बुद्धी वैले वैक्ती भी इसे बहुत ही जल्दी सीख सकता है मित्ताब फ्लैक्सिबल है यह परणाली अपक्सक्रत कम करचीली है क्योंकि अंग्रेजी परणाली में प्रियोगाने वाले रजिस्ट्रों की तुल्णमें भाया सस्ती होती है इस प्रणाली में लेके करते समय अन्य विवरंड भी लेके जाते हैं अंग्रेजी प्रणाली समान वाउचर आधी रखने की अविशक्ता नहीं होती सबसे कॉमन देशी भाषा का प्रयोग साधान ते इस प्रणाली द्वारा हिसाब किताब रखने में हिंदी उर्दू गुजुराती माराथी बांगली आधी भाषा को प्रोक किया जाता है गोपनिय था प्राय मुडिया भाषा में लेखा जुका रखी जाने के करण इससे समाने विक्ति द्वारा सलता से नहीं पढ़ा जाता है इसे रखा गया हिसाब गोपनिय होता इंडिन सिस्टम की हमाई पास कुछ डिमैरिट्स भी है इसमें सबसे जो आप देखेंगे जो सबसे ज़ादा यह खातो समंदी दोश इसमें विपार खाता नहीं बनाया जाता तथा अंतिन खाते बनाते समय आजनों के लेखे नहीं किये जाते जैसे अनुपार्जित आये अदत्व दूसरा है बहियों समंदी दोश बहियों के बहुत अधिक लंबी होने के कारण प्रियों में सर्था नहीं रहती बहियों में प्रष्ट शंक्या भी ना होने की कारण पन्ने निकल जाते हैं और जो तीसरी और आकरी है वो है भाश्य संबंदी दोश इसमें अधिकांश मुडिया भाशा का प्रियोग किया जाता है जिसे पढ़ने में जन साधान को कटना ही होती है इस पदले के अंदर उधार तता नगद सभी कार के सौदो का लेखा रुकर बही में किया जाता है जो उच नहीं है इसमें फुटकर वयों के लिए अलगलग खाते ना खोल कर केवल दुकान वय खाता खोला जाता है क्योंकि इस प्रणाली में इस इंडियन सिस्टम में कुछ डिमेरिक्स है तो उनको सुधारने के लिए कुछ सजिशन्स दिये गए है वो है इस प्रणाली में छोटे-छोटे वयों के लिए खुदर रोकर बही रखी जाना चाहिए रोकर बही ने केवल नकद लेंदों का लेखा किया जाना चाहिए आई वयो की मदों के लिए अलग खाते खोलने चाहिए पूझी कत वय आएगे वयों में अंतर किया जाना चाहिए अंतिम काते बनाते साह में वास्तवे किस्तरी ग्यात करने के लिए समायोजनों को उचित रूपे लिखा होना चाहिए व्यापार का शुद्धलाप ग्यात करने के लिए माल खातक के स्थान पर व्यापार एवं लावानी खाता बनाया जाना चाहिए अन्य बह्यों के स्थान साथ में ग्रेवापसी एवं विग्रेवापसी भही भी रखी दिने चाहिए